पानी की पूजा या पानी को एक जगे से दूसी जगे लेके आना ये बौध्धो की बहुत पुरानी प्रंप्रा है जो बौध पद्धती में महायानी प्रंप्रा होती है महायानी या सांगिक जो प्रंप्रा होती है सांगिक परंपरा और महायानी परंपरा वो परंपरा है जो भगवान बुद्ध की ओरिजिनल ही परंपरा है मगर उसमें भगवान बुद्ध की दिसा निर्देश के नुसरार कुछ नियम छोड़ दिये गए लगबग 10 नियम उस समय और वो संग बड़ा था इसलिए उसको महा सांगिक संग बोलते हैं और बाद में इसको महा यान या महा यान के लोग बुला जाग चाते हैं महा यानी परंपरा में जो बहुत भिक्षू रहते हैं या बहुत परिवार रहते हैं या धंबिक परिवार रहते हैं वो अधिकतर उनकी भोगोलिक इस्तिती बहुत भिन है सम्तल के हिसाब से जो मैदान है उनके साथ है जैसे दिल्ली या कैलकटा या मंबई ये जो इस्थान है इन से अलावा उनकी बहुत भिन है वो उंचे पहालों पर रहते हैं जहां पर मौसम बहुत ज्यादा शुष्क रह सोपने जहां जहां भी बहुत विकु भेज़े और उसके बाद जहां जहां भी धम बरता गया उसमें जो इस सुष्क एरिया है जाना जो ड्राइण एरिया है उस एरिया में नमी बहुत कम होती है आप अगर ले या लगदाग जाएंगे तो आप ये पाएंगे कि अगर आप वहाँ ज़्यादा पानी नहीं पीते हैं तो आपका सारा सरी लगबग वहाँ सूख जाता है इसके न और सूखना सुरू हो जाता है वहाँ सारा का सारा एयर मौस्टर को उड़ा के ले जाती है और मौसम बहुत ज़्यादा ठंडा होता है माइनस में भी चला जाता है माइनस में जाने की वैसे वहाँ पे पानी की बहुत दिक्कत हो जाती है पुराने सनने में अबी तो वहाँ जमीन के नीचे से पानी निकालने की बहुत सुविधा है मगर जब ये परंपरा बनी थी तब वहाँ जमीन से पानी निकालने की सुविधा नहीं थी होता क्या था कि उन दिनों पानी लाने के लिए बहुत दूर से लाना पड़ता था और जितने भी मौनेश्ट्री या गौमपा या बुद्विहार या आराम या जहां बुद्धिश लोग रहते थे और पढ़ते थे और सिक्षा का आधन पिदान करते थे वो सारी जगे पहाड के उचे सिरे पे बनाई गई हैं आप ले लगदा के छेतर में जाएंगे या तिबबत के छेतर में जाएंगे या मंगूल के छेतर में जाएंगे तो आप ये पाएंगे कि पहाड के उचे सिरे पे भूटान के अंदर भी और सिक्किम के अंदर भी पहाड के उचे हिस्से पे मौनेश्ट्री या बुद्विहा होता है जिसको मॉनेश्री बोलते है या गॉंपा बोलते है और वो उची जगह पर पानी नहीं आता क्योंकि पानी है या जमीन के नीचे रेकिस्तान में लेता है तो पानी को लाने के लिए उपर बहुत महनत करनी पड़ती थी और ये वन बाई वन सभी पानी को लेके आते थे पानी कंधे पे लादा और पानी को लेके आने लगे ये पुराना tradition है अभी तो पाई पाईन सब्जी के लगबग आ गई है तो वहाँ हर समय वाटर वर्सिपिंग चलती है वाटर वर्सिपिंग क्यों चलती है क्योंकि बुद्ध के किसी भी परंपरा में या बुद्ध की किसी भी टीचिंग में कोई अंद्विस्वास नहीं है पानी को पूझना कोई अंद्विस्वास नहीं है पानी इसलिए पूजा जाता है और पानी को वहाँ बाउल्स में या कटोरी में चोटी-चोटी कटोरी में बहुत जाता संख्याम है open to air यानि हवा के अंदर खुला रखा जाता है इसलिए रखा जाता है क्योंकि वहाँ जो 24 घंटे लोग रहते हैं उनको air में बरावर नमी मिलती रहे moisture बरावर मिलता रहे इस moisture मिलने के लिए इस नमी को मिलने के लिए सरीर स्वस्त है रहे इसलिए वहाँ पर एक तो light हमें से जलती रहती है light का मतलब है candlelight या मौमबती या दिया बहुत सारे दिये भी वहा चलते रहते हैं, जिससे कि उनको गर्मी मिलती रहती है, और एक तरफ पानी की बहुत सारी कटोरियां भरी होती हैं, जिससे कि उनको मौश्रम मिलता रहता है. ये एक scientific कारण है वहाँ जीने के लिए, इसलिए पानी लाना और उस रोम का टेमपिचर बना के मैंटन करके रखना कि है ये वहाँ जीने की पदती है जो धम की अनुसार जोड़ दी गई, ताकि धम में आसानी से इसको लोग कर सकें इस वाटर वर्सपिंग को आज की डेट में समतल मैदानों में भी लेका आया गया हाला कि समतल मैदानों में पानी की कोई आवशक्ता है नहीं क्योंकि पानी समतल मैदानों में सावन के महिने में जमा जम चारो तरफ बरसता है इसलिए water worshiping मैदानों का नहीं है ये water worshiping ले में अगर आप जाएंगे तो आप देखेंगे कि बहुत पुराना शहर है जिसको संकर गाओं बोलते हैं संकर गाओं में एक संकर रोड भी है और एक संकर गोंपा भी है बहुत पुराना है जो आप यहाँ पिचर में देख रहे हैं महाँ पे जो संकर महादेव हैं जो बौध परंपरा में जैसे आसन पे बैठते हैं वो सेर की खाल पे बैठे हुए हैं और विपस्टना कर रहे हैं हमने वहाँ जाके उनसे पूछा तो उन्होंने बताया कि इनकी वाइफ का नाम पभवता यानी परवत पे रहने वाली है और यहाँ के संकर महादेव हैं जो यहाँ टीचिंग करते थे बुद्ध की और इन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत की और यहाँ के किंग भी रहे हैं राजे भी रहे हैं और इनका बहुत परवतों से उतर के जो लूग नीचे आये उनसे उनका बहुत ज़्यादा जगडा भी रहा इसलिए बहुत पुराना है कभी आप ले जाएं तो ले जाके संकर गौंपा या संकर बुद्ध बिहार या संकर मौनेश्टी जरूर जाएं बहुत परणी मौनेश्टी और वहाँ भी महीन पर भाद होती है जगे-जगे बहुत बरश्यादा से मनाया जाता है वाटर बर्श्याबि नहीं मगर देशनागे रूप में क्योंकि सावन का मतलब है सावन का मतलब है घोशना पाली के अंदर सावन अगर बोलेंगे तो इसका मतलब है घोशना और अगर सावन बोलेंगे तो इसका मतलब है सुनना दोनों के ही मिस्रन से सावन बना है यानि सावन भी है और सावन भी है ये महिना दोनों के काम आता है गोशना कौन करता है? गोशना करते हैं जो भिक्कु संग जो वसाबास में आके रुक गया है क्योंकि जैसे ही असाड़ी पूर्ण मा आती है और सावन आरम होता है, सुरू होता है, स्टार्ट होता है उसी समय से पहले 81 से यानि पहले दिन से पूरण मासी के पहले दिन से ही लोग देशना सुनने के लिए आते हैं और देशना सुनके वहाँ बैठते हैं तो वो गोशना जो करते हैं बहुत बिक्चु जो गोशना करते हैं उसको सावन बोलते हैं और सावन जो उपासक लोग जो सुनते हैं उसको सावन बोलते हैं इन दोनों के मिस्रण से यह जो महिना है इसका नाम पड़ा है सावन सावन महिने की एक खास बात है सावन महिने की जो दूसरी खास बात है कि इसके बहुत सारे नियम भी बनाए गए उस समय देशना सुनने के लिए यानि कि जो धमके उपदेश होते थे उनको सुनने के लिए देशना का मतलब है उपदेशना यानि की जो भग्वान बुद्ध ने कहा है, भंगी बुद्ध ने कहा है, उसकी देशना देना या उप देशना देना उसको बताना, जो जगे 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 सामन के महिने में बहुत जादा बताय जाती है, इसलिए water worshipping तो समतल का area नहीं है, यानि पानी की पूजा या पानी का लाना या पानी कर ले जाना तो यहां जरूत नहीं है मगर धम देशना के जो देशना दी जाती है सामन के महिने में उसकी बहुत ज़्यादा चेहल पल रहती है पहले सौमबार नहीं हुआ करता था क्योंकि सौम माने जो होता है वो सौमरस होता है सौम रस से सौमवार बना हुआ है या सौम का मतलब जो होता है वो पाली में अलग तरह का होता है इसलिए सौमवार सब नहीं था और ना ही यहाँ पहले हपते थे पहले पूर्ण मासी थी या अमावस थी या बोलते थे एकंग दुई तीनी चत्तारी पंच छे सत अठ नव दस एक दस ऐसे करके बोला जाता था और चोदस के बाद चोदमी आती थी और फिर पूर्ण मासी आती थी तेरस हो गया बारस तेरस चोदस और उसके बाद पूर्ण मासी तो पहले हपता नहीं होते थे पहले पूरा पक्षवारा होता था यानि पक्ष होता था पूरा पूरा प उट्बाइग क्ष्ट शुप मुना आगे बढ़ता था तो उसको बोलते थे करिश्ट पक्ष्ट जो नियम है। बहुत बड़ी नियम इसके बनाएगए सामन के महीनेके क्योंकि जितने भी उपासक आने हैं वो सफेद कपड़ों में आएंगे सफेद कपड़ों में वो आके बैठे थे सफेद कपड़ों में आने के बाद उनको बाद में पनपरा में सफेद फूल में बदल दिया गया जो अक्षत है अक्षत जो बोलते हैं अक्षत का मतलब है एच्छे यानि कि जिसका च्छे ना हुआ हो यानि धम देशना सुनने के लिए या वेपशना के लिए वही आ सकता है जो अक्षे हो अक्षे का मतलब अच्छे हो जिसके सरीर में कोई च्छे ना हो जो स्वस्थ हो पुलकुल ये नियम है कि धंब सीखने वही आएगा जो स्वस्थ होगा बीमार आदमी धंब नहीं सीख सकता ये नेच्रल सी बात है बीमार आदमी पहले स्वस्थ होगा एक इसमें भांग का नियम है भांग का नियम बाद में इसको भांग से जोड़ा गया जबकि विपस्णा में और देशना में ये भंग का नियम है भंग का नियम ये है कि आपको भंग अवस्ता तक पहुंचना है और भंग अवस्ता जाननी है और जिन लोगों ने पहले भंग अवस्ता जाननी है उसको दोहराना है ये भंगा है एक इसमें धतूरे का नियम है धतूरा जो बाद में बदला गया धतूरे को नशिला पधात बताया गया मगर पाली के अंदर ये धुतांग होता है धुतांग क का यानि कि जो धूत है उसका नियम है जिसको बाद में धातूरा बोला गया एक इसमें सफेद चंदन का नियम है सफेद कपड़ों से लिया गया यानि कि आपको मन सफेद करके आना है मन सफेद का मतलब है कि आपका जो मन है वो काला नहीं रहना चाहिए सफेद चंदन यहां उसी का प्रिटिक जो बाद में बनाया गया कि अगर मन आपका सुद्ध होगा तभी आप विपसना कर सकते हैं तभी आप देशना को घ्रन कर सकते हैं अगर आपके मन में मैल जमा होगा, मन काला होगा चंदन की तरह सफेद नहीं होगा, खुस्बुदा नहीं होगा तो वो नहीं आप आएगा क्योंकि प्लेन में हर जिगे चंदन पहले नहीं होता था मगर चंदन की खुस्बु और चंदन की जो पवित्ता है उसके हिसाब से इसको जोड़ा गया और इसमें खाने की बहुत सावन के मिने में आप सब जानते होंगे कि जो गरिष्ट भोजन है खास दोर से मास और मदिरा है उसके लिए बिल्कुल मना किया हुआ है अगर आप मदिरा या शराप पी के आएंगे या नसिला पधार लेके आएंगे तो आप विपसना कर ही नहीं सकते ये विपसना का नियम है कि विपसना के लिए स्वस्ता सरी चाहिए और कोई भी जो पधार ऐसा है नसिला पधार तो उसका सेवन धना करें और खाना भी आपने एक टाइम खाना है 12 वे से पहले और मोचली फलाहर खाने है क्योंकि मौसम बदला है तो इसमें सावन के महने में उस समय फलाहर का भी नियम बड़ा पिरमुक्त था एक होता है इसके अंदर अभी शेक करना अभी शेक जो सब्द बना है वो बना है निस्क्रमन से यानि अभी निस्क्रमन, आपने घर से अभी निस्क्रमन करना है, निक्खमन बोलते हैं पाली के अंदर, अभी निक्खमन, निक्खमन से इस्क्रमन बना और निस्क्रमन से ही अभी शेक बना, यानि कि आपको अपने घर से निकलना है और बिहार में रहना है या बिहार में जा बहुत परिवार हैं उन समय चलते हैं और माने जाते हैं इसलिए सावन के महिने की बहुत ज्यादा मानेता है क्योंकि सावन के महिने में जो भिक्कु संग आया है वो आपको पढ़ा रहा है और सब में बड़ा जोस होता है क्योंकि अभी तो पढ़ाई शुरू हुए है पाली में नहीं होता, ती होता है, ती और सुत्र भी नहीं होता, त्रे वड नहीं होता, ते और आधर है, ये शब्द पाली का नहीं है, तो इसको ती सुत्र बोलते हैं, ती सुत्र का बाद में त्री सुत्र हुआ, त्री सुल हुआ, तो ये ती सुत्र कौन से हैं, ये दुनि पे आपने देखने हैं और ये समझने हैं तो ये धारन करने हैं आपने कंठी धारन करनी हैं कंठी क्या होता है कंठी जो एक बीज होता है रुद्राक्ष के पेड़ का इसको रुद्दाक बोलते हैं पहले क्योंकि ये रुद्रक जो होता है पेड़ इस पेड़ पे एक बीज है जिसमें automatic एक छेद भी होता है या छेद इसमें कलिया जाता है तो इसको गले में टांग लेते हैं इस बात के लिए कि मेरा एक साल हो गया मेरा दो साल हो गया मेरा ती साल हो गया ये खास्तोर से महा यानि जो लोग हैं महा यानि जितने साल उनके होते जाते हैं भिक्कू बनने के उतने वो डालते जाते हैं और फिर उसको माला को अपने धम के लिए वो बपरसना के लिए इस्तमाल भी करते हैं तो ये जो कंठी और माला है ये कंठी माला दरसल वहीं का सब्ध है जो भिक्कु ने अपने साथ लिया और भिक्कु ने अपने साथ बनाया इसको याद करने के लिए कि कितने बरस उनको धम में हो गए है एक होता है साधना बलाने के लिए डम डम की अवाज करना यानि साधना का समय हो गया है तो आपने ढम-ढम की आवाज करने के लिए एक छोटा सा डमरू बनाया गया जिससे कि साधना के लिए बुलाबा हो जाके और लोग साधना के लिए आ सके आनंद आता है आनंद, नंद और नंदी यानि कि जैसे ही आप विपसना बैठेंगे साम को आप जब विपसना से उठते हैं तो आपको एक अलग तरह का आनंद या नंद या एक नंदी प्राप्त होता है एक सिंबल के रूप में है और जल पात्रों वहां चारतर भरे होते हैं ताकि मौश्चर ना हो ये महायानी परड़़ा का चल ढाए सारा क्योंकि महायानी परड़़ा में जो संकर बुध्भियार है ये वहां की कहानी और वहां का सब बठतान थे जो वहां उन लोगों ने बताया गया नाग वंस के थे क्योंकि ले लद्दा के अंदर साप नहीं मिलते और ले लद्दा के अंदर फिर भी क्या वो थे नाग वंस का चिंद है जो बाद में हाती से नाग का बना गया यानि कि वो लोग थे वो नाग परंपरा के लोग थे नाग लोग थे ऐसा उनका सिंबल है बाकी एक होता है चंद्र आभा यानि कि उसमें ठंडी आभा आ जाती है ठंडा मंडल आ जाता है उसके पूरे सरी के अंदर एक बहुत सांती वाला आभा मंडल आ जाता है जो उसके मुख पर विराट होता है और चंद्र पर दिखाईते था है ये सारे वो गुण है वो सील गुण है जो की विपस्चना करने के बाद एक के बाद एक के बाद एक के बाद आते जाते हैं और रहते हैं सावन के महिने की सबसे खास बात ये है जो बहुत परंपरा में खास्तोर से महायानी प्रंपरा में होता है धन्यवाद